तो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम लाए हैं very important question social science के लिए, जो कि 10th class के बच्चों के लिए है।
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है।
और ये क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं। 26 फरवरी को 10th class के बच्चों का Social Science का पेपर है एमपी बोर्ड का। तो इस वीडियो में हमने इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन दिए हैं, तो आप इनको तैयार कर लें, ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
तो पहला क्वेश्चन है, which of the following conservation strategies do not directly involve community participation. तो इसमें ये ऑप्शन दिए गए हैं और इसका सही आंसर है ये डी वाला, demarcation of wild life sanctuaries. अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, which state pass the first resolution for joint forest management. तो इसमें ये जो ऑप्शन दिए गए हैं, इसके जो चार ऑप्शन हैं और इसका एक आंसर सही है, जो कि ये डी वाला ऑप्शन सही है, ओडिशा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, tribals of Odisha and Bihar worship the dash trees during wedding. तो इसमें जो ऑप्शन दिए गए हैं, इसका जो सही आंसर है वो है ए वाला, यानी कि टर्मेरेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये दिया है, which state in India has the largest area under permanent forests. तो इसका सही आंसर है मध्य प्रदेश। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट दिया है, those producers on which all living beings depend. तो इसमें ये चार ऑप्शन हैं और इसका ये सही आंसर है बी वाला, प्राइमरी प्रोड्यूसर्स। नेक्स्ट देखते हैं। ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, which famous slogan was given by the brave freedom fighter Bhagat Singh during the freedom movement. तो इसका सही आंसर है इंकलाब जिंदाबाद। नेक्स्ट देखते हैं। और ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो इसका जो सही आंसर है वो है ये सी ऑप्शन, यानी कि लाला लाजपत राय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, do or die slogan is associated with which movement? तो इसका सही आंसर है ये ए वाला, क्विट इंडिया मूवमेंट। नेक्स्ट देखते हैं और ये नेक्स्ट क्वेश्चन, तो इसका ये सही आंसर है वो है ए वाला, फिफ्थ मार्च 1931। नेक्स्ट देखते हैं, इसको आप तैयार करें। ये नेक्स्ट क्वेश्चन है और इसका जो सही आंसर है वो है ये A justice. Next question, next question ये है। तो बच्चों आप इनको तैयार करें और या फिर इसी से तैयार कर लें या फिर आपके पास जो भी सॉल्यूशन है उसमें टिक लगा लें। तो इसका जो सही आंसर है वो है ये डी वाला। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन ये दिया गया है और इसका आंसर ये है सी वाला, 1861। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन ये दिया है, when France sneezes the rest of Europe catches a cold, this statement was given by. तो इसका सही आंसर है ये बी वाला। नेक्स्ट देखते हैं, ये नेक्स्ट क्वेश्चन है और इसका जो आंसर है वो ये सी ऑप्शन सही है, ग्रीस। नेक्स्ट देखते हैं और ये नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, इसमें ये चार ऑप्शन हैं। तो इसका जो आंसर है वो है ये बी वाला, स्लेव्स। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, when did the non cooperation Khilafat movement start? तो इसके ये चार ऑप्शन हैं और सही आंसर है ये ए वाला, इन जनवरी 1921। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और ये नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, इसका जो आंसर है वो सी वाला है। बच्चों आप फटाफट इसको रिवीजन कर लें, समय कम है। और ये क्वेश्चन, ये आंसर, क्योंकि यदि हम इसको पढ़ रहे हैं तो समय ज़्यादा लग रहा है, इसलिए आप इसको इसी से लर्न कर लें, तैयार कर लें। नेक्स्ट देखते हैं, इसको पढ़ने में टाइम लग रहा है इसलिए आप तो टिक लगा लें और इसी से तैयार कर लें। और ये नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, इसका जो आंसर है वो ये सी वाला आंसर सही है। आगे देखते हैं, और ये आगे ये क्वेश्चन दिया गया है, इसका जो सही आंसर है वो ये बी वाला आंसर है, यहाँ आंसर दिए गए हैं। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट ये क्वेश्चन दिया गया है और इसके चार ऑप्शन हैं और सही आंसर है ये डी, ये डी वाला आंसर सही है। नेक्स्ट देखते हैं। और ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसके ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, सही आंसर ये बी वाला सही आंसर है। आगे देखते हैं। आगे ये नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, ये क्वेश्चन है और ये चार ऑप्शन है, सही आंसर इसका ये है रेन वाटर, ये आंसर दिया गया है। और ये next question, which river is known as the river of sorrow, तो इसमें ये चार ऑप्शन हैं और सही आंसर ये ए वाला है, दामोदर रिवर। आगे देखते हैं। आगे ये क्वेश्चन दिया गया है, which one of the following is a rabi crop, तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, सही आंसर है ये सी ग्राम। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट ये क्वेश्चन दिया गया है और इसका सही आंसर जो है वो बी वाला ऑप्शन सही है, ये यहाँ पे आंसर है। आगे देखते हैं। आगे ये क्वेश्चन दिया गया है और इसका जो सही आंसर है वो बी ऑप्शन है, कॉटन क्रॉप। और ये नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, which of the following crops is called yellow gold, तो इसमें ये चार ऑप्शन दिए गए हैं और इसका जो सही आंसर है वो बी वाला है, सोयाबीन। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये दिया गया है, उसके जो ये चार ऑप्शन हैं, तो क्वेश्चन है which of the following is a fertiliser industries, तो सही आंसर इसका ये ए वाला है, डीएपी इंडस्ट्री। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये दिया गया है और इसके ये चार ऑप्शन हैं, सही आंसर ये बी वाला आंसर है, ये यहाँ पर आंसर दिया गया है। नेक्स्ट वन देखते हैं। ये नेक्स्ट क्वेश्चन है और इसके ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, सही आंसर डी वाला है, ये आंसर दिया गया है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये है और इसका जो सही आंसर है वो बी वाला है, रेलवेज। नेक्स्ट देखते हैं।
और ये नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, which of the following means of transport is used for carrying solids in a slurry form. तो इसमें ये चार ऑप्शन हैं और सही आंसर इसका ये सी वाला है, पाइपलाइंस। नेक्स्ट देखते हैं। और ये नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, इसका सही आंसर ये बी वाला आंसर है, ये आंसर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और ये next question, which city is known as finishing centre. तो इसमें ये ऑप्शन दिए गए हैं पेरिस, न्यूयॉर्क, लंदन और ये कंट्री ऑफ अफ्रीका। तो सही आंसर है लंदन, ये वाला सही आंसर है। नेक्स्ट वन देखते हैं। और ये नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, इसका सही आंसर ये दिया गया है यहाँ पर, ये ऑप्शन सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। और ये अगला क्वेश्चन दिया गया है, उसके बाद ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, सही आंसर ये ए वाला है, साइलॉन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। और ये अगला क्वेश्चन, इसमें ये ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसका जो सही आंसर है वो है सी वाला आंसर सही है, ये आंसर सही है, इसको लर्न करें। आगे देखते हैं। और ये नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, इसके ये ऑप्शन दिए गए हैं, इसका सही आंसर ये है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट ये क्वेश्चन है, इसमें ये ऑप्शन दिए गए हैं, ये ऑप्शन है चार, तो इसका जो सही आंसर है वो ए वाला आंसर सही है। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है। आगे देखते हैं। ये नेक्स्ट क्वेश्चन और इसके ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसका सही आंसर ये डी वाला कोर्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और यहाँ पर ये नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, तो इसका सही आंसर है ये डी लॉ, सही आंसर डी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये अगला क्वेश्चन दिया गया है, तो इसमें ये ऑप्शन दिए गए हैं, चार ऑप्शन हैं, सही आंसर इसका सी वाला है, पंचायत, ये आंसर दिया गया है, यहाँ पे पंचायत सही आंसर है। आगे देखते हैं।
और ये अगला क्वेश्चन दिया गया है, which matter is related to family law. तो इसका सही आंसर है ये D, all of the above, क्योंकि ये तीनों ऑप्शन इसी क्वेश्चन से रिलेटेड हैं, इसलिए इसका सही आंसर है all of the above. Next question देखते हैं। ये नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है और इसके ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसका वो जो सही आंसर है वो भी यही है, all of these. All of these सही आंसर है, क्योंकि ये तीनों ऑप्शन इसी क्वेश्चन से रिलेटेड हैं, इसलिए ये आंसर है ऑल ऑफ these. अगला क्वेश्चन है, ये अगला क्वेश्चन दिया गया है और इसमें भी ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो सही आंसर इसका ये बी वाला है, श्रीलंका। श्रीलंका सही आंसर है। आगे देखते हैं और ये next question, which district of Madhya Pradesh has released first human development report. तो इसका जो आंसर है वो ये सी वाला आंसर सही है, राजगृह, ये दिया है आंसर, राजगृह सही आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं और ये नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, तो इसमें भी ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, सही आंसर इसका ए वाला सही आंसर है, तो इनको तैयार करें आप। आगे देखते हैं और ये नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें ये ऑप्शन दिए गए हैं, सही आंसर इसका सी है, सी वाला ये आंसर करेक्ट है, तो इसको आप तैयार करें। ये सभी क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ये नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, इसमें ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसका जो सही आंसर है वो ए वाला है, ऑफ ऑल द पीपल सही आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं और ये नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका सही आंसर सी वाला है, सी वाला है, इसको आप तैयार करें, ये इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और जो नेक्स्ट क्वेश्चन ये दिया गया है, इसके ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसका सही आंसर ये सी वाला आंसर सही है। आगे देखते हैं और ये नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें भी ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसका जो सही आंसर है वो सी वाला आंसर सही है। नेक्स्ट वन देखते हैं और ये नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें भी ये चार ऑप्शन दिए गए हैं। इसका जो सही आंसर है वो सी ऑप्शन वाला आंसर सही है, ये वाला आंसर सही है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट ये क्वेश्चन दिया गया है, इसमें भी ये चार ऑप्शन दिए गए हैं। सही आंसर जो है वो सी वाला आंसर सही है, एम्प्लॉयर्स। नेक्स्ट देखते हैं। और ये नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, which of the following is the modern form of currency. तो ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें सही आंसर इसका है डी वाला, ऑल ऑफ द एबव। और ये नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, इसका सही आंसर ये डी वाला है, ऑल ऑफ द एबव, क्योंकि ये तीनों ऑप्शन इसी क्वेश्चन से रिलेटेड हैं, इसलिए यहाँ पर सही आंसर है ऑल द एबव। और आगे देखते हैं, और ये लास्ट क्वेश्चन है, तो इसमें ये चार ऑप्शन है, सही आंसर इसका है डी, बैंक सही आंसर है। तो बच्चों ये थे very important selected objective type question social science के लिए 10th क्लास के बच्चों के लिए, जो कि Mp Board Exam दे रहे हैं, तो उनके लिए ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो बच्चों पढ़ते रहिए, keep studying, best of luck, thank you for watching.